अस्सलामुअलैकुम, welcome back to Yasir Ali classes channel. Last videos में हमने मेडिवल इंडिया, लास्ट वीडियो में हमने मेडिवल इंडिया के बारे में पढ़ा था। उम्मीद है आप सबने वो वीडियो देखी होगी। जिसने नहीं देखी वो प्लीज़ उसको जाकर पहले उस वीडियो को इंट्रोडक्टरी इंट्रोडक्टरी पार्ट है वो मेडिवल इंडिया का, पहले उसको जाकर देखें, अच्छे से पढ़ें, ठीक है। और जो नोट्स मैंने उसमें प्रिपेयर करवाएं उसको बनाएं, उससे फिर आपको फाउंडेशन पता चलेगी कि बेटा मेडिवल इंडिया की फाउंडेशन क्या थी और मुसलमानों का इन्वेजन हिंदुस्तान में किस तरह हुआ। अब हम पढ़ेंगे establishment of Delhi Sultanate in India. Expansion ये है बेटा, establishment and expansion of Delhi Sultanate. कल मैंने इनके बारे में बताया था, थोड़ा ओवरव्यू दिया था, ठीक है बेटा। आज भी हम थोड़ा सा ओवरव्यू लेके चलेंगे। देखिए बेटा, ध्यान से देखिएगा, मैंने आपको कल बताया था कि सल्तनत एक चीज होती है जिसको हम बोलते हैं बेटा एम्पायर, और इस सल्तनत के अंदर कई सारी डायनेस्टीज होती हैं। तो बेटा delhi sultanate सबसे पहली हिंदुस्तान में मुस्लिम्स की कौन सी आई बेटा? Delhi sultanate. कौन सी आई? कौन सी सल्तनत थी सबसे पहले? Delhi sultanate. और इस delhi sultanate में पहली डायनेस्टी कौन सी आई बेटा? Slave dynasty आई। कौन सी डायनेस्टी आई? बता चुका हूं कि slave dynasty क्यों आई। मोहम्मद गौरी का पूरा साम्राज्य था, पूरी हुकूमत मोहम्मद गौरी की थी। मोहम्मद गौरी का एक ट्रस्ट स्लेव था, बहुत ही ट्रस्टवर्दी था वो। उस स्लेव को जिसका नाम था qutubddin aibak, अपनी पूरी की पूरी साम्राज्य, पूरी की पूरी जो अपनी हुकूमत थी वो पूरी अपनी स्लेव, अपने गुलाम qutubddin aibak को हैंडओवर कर दी और वापस अफगानिस्तान चले गए। अब जब qutubddin aibak आए तो उन्होंने delhi sultanate की बुनियाद रखी और अपनी एक डायनेस्टी बनाई, जिस डायनेस्टी का नाम था slave dynasty, जिसको क्या कहा जाता है? Slave dynasty, ठीक है। ये था ओवरव्यू। अब यहां पर देख लेते हैं, ठीक है। अब बेटा ममलूक सुल्तान, ये ममलूक को ही, ममलूक ममलूक सुल्तान को ही क्या बोलते हैं हम? Slave dynasty बोलते हैं। एग्जाम में कंफ्यूज मत होइएगा। अगर आ गया कि who was the first Mamluk Sultan, तो कौन होगा? qutubddin aibak. और आ गया who was the founder of slave dynasty, answer क्या होगा? Qutbuddin Aibak. And who laid the foundation of Delhi Sultanate? Qutbuddin Aibak. इन तीनों के ही आंसर क्या होंगे बेटा? qutubddin aibak, याद रखिएगा। अब qutubddin aibak का पीरियड हम देखते हैं तो बेटा 1206 से 1210, यानी लगभग चार साल आपकी हुकूमत रही qutubddin aibak की, ठीक है। अब qutubddin aibak हिंदुस्तान में जब आए और जब हिंदुस्तान मतलब हिंदुस्तान के में ही थे ये तो, और qutubddin aibak ने जब अपनी सल्तनत कायम की तो ये बेटा कौन से थे? टर्किश स्लेव थे। मोहम्मद गौरी की आर्मी आर्मी में इनका काफ़ी ऊंचा मकाम था, काफ़ी ऊंचा ओहदा था, हाईएस्ट रैंक हाई रैंक पर थे। लेकिन बेटा इनकी कुछ खासियत भी थी, लेकिन इनके ज़माने में ना बहुत ज़्यादा क्लैशेस बढ़ गए। मोहम्मद गौरी के कमांडर ने भी इनके खिलाफ बगावत कर दी, कुछ और राजा थे राजपूताना जो घराने थे उन्होंने भी इनके खिलाफ बगावत कर दी। तो काफ़ी अच्छे से इन्होंने उन बगावतों को डील किया, यानी लगभग सबको ही इन्होंने हराया बगावत में, ठीक है। अब यहां पर जैसे एक नाम आता है बेटा, इंडियन चीफ थे ताजुद्दीन यल्दोज, ये रूलर थे बेटा किसके? गजनी के रूलर थे। गजनी एक शहर है, आपको बता चुका हूं, ठीक है। राजपूत जो थे, राजपूताना घराना जिसको हम बोलते हैं, जो राजस्थान में पाए जाते हैं, इनके खिलाफ मोहम्मद गौरी और qutubddin aibak के खिलाफ कई सारे रिवोल्ट्स राजपूताना घराने से भी हुए। जाहिर सी बात है क्योंकि राजपूत के जो सबसे बड़े और सबसे बहादुर सिपाही और सबसे बहादुर राजा पृथ्वीराज चौहान को कत्ल किया था मोहम्मद गौरी ने, तो एक जाहिर सी बात है एक नफरत होती है दिल में। तो qutubddin aibak को भी इन लोगों ने ढंग से नहीं रहने दिया और बार बार बगावत होती रही। फिर ताजुद्दीन यल्दोज जो कि गजनी के थे, उन्होंने भी delhi sultanate को हड़पना चाहा लेकिन कुछ भी नहीं कर सके। फिर नासिरुद्दीन कबाचा, ये सब जो थे, ये जितने भी रूलर थे, ये सब गवर्नर थे किसके बेटा? मोहम्मद गौरी के, ठीक है। उसके बाद द सक्सेसर ऑफ जयचंद, क्या नाम था? हरीश चंद्र। इन्होंने तुर्कों को निकाल दिया था कहां से? बदायूं से और फर्रुखाबाद से। ये दो शहर हैं बदायूं और फर्रुखाबाद, इन दो यूपी के, इन दोनों शहरों से बेटा निकाल दिया था तुर्कों को। लेकिन जब qutubddin aibak का दोबारा एम्पायर आया तो उसने बदायूं और फर्रुखाबाद इन दोनों शहरों को वापस ले लिया, ठीक है। qutubddin aibak बहुत ही बहादुर सिपाही थे और इसी और बहुत ही ज्यादा देनदार दे, मतलब देने वाले थे, ठीक है, गिवर थे, इसीलिए इनको कहा जाता है लाख बख्श। लाख बख्श का मतलब है बेटा द मोस्ट गिवर, बहुत ज्यादा देने वाले। और यहां देखो क्या लिखा है, the most of the scholars consider Aibak as the real foundation of Muslim ruler Muslim rule in India. अब ये ऐसा क्यों लिख रहे हैं? क्योंकि बेटा अभी तक जो भी राजा आए आए गए आए गए आए गए, वो ये था, लेकिन इन्होंने स्टेब्लिश किया मुस्लिम एम्पायर को हिंदुस्तान में, क्या किया? स्टेब्लिश किया। कुछ और खास बातें इनकी आप, आप लोग नोट्स में दिखा बना लें बेटा। इनकी डायनेस्टी को इलबारी डायनेस्टी भी कहा जाता है बेटा। slave dynasty को और क्या कहा जाता है? इल्बारी डायनेस्टी भी कहा जाता है, ठीक है। अब slave dynasty या इल्बारी डायनेस्टी बेटा कब से कब तक रही? 1206 से बेटा रही कब तक? 1290 तक। इसके अंदर कई सारे किंग आए। इसमें qutubddin aibak का पीरियड सिर्फ चार साल है, 1206 से लेकर 1210 तक। लेकिन पूरी slave dynasty जिसमें कई सारे किंग आए, उनका जो टेन्योर है वो कब है? 1206 से लेकर 1290 तक। अब इन्होंने क्या किया बेटा? सबसे पहले इन्होंने कैपिटल अपनी क्या रखी? लाहौर।
इनकी कैपिटल क्या थी? लाहौर थी। और फिर क्या बन गई? दिल्ली। यानी पहले इनकी कैपिटल लाहौर थी, then he was then he shifted capital to Delhi. Lahore से कहां कैपिटल इन्होंने शिफ्ट कर ली? दिल्ली शिफ्ट कर ली। लाख बख्श आपको बता चुका हूं, द मोस्ट गिवर, बहुत ज्यादा देने वाले, बहुत ज्यादा चैरिटी करने वाले शख्स थे। दूसरा, इन्होंने कुछ चीजें भी बनवाई बेटा। क्या बनवाया? कुतुब मीनार। अब यहां पर बेटा चीज एक इंपॉर्टेंट है कि कुतुब मीनार किसके नाम पर बनी। कुतुब मीनार जो फाउंडेशन था वो किसने रखा? The found the foundation stone of Qutub Minar was laid by Qutubuddin Aibak. But the name of Qutub Minar, जो नेम रखा गया कुतुब मीनार, ये कुतुब, ये qutubddin aibak ने अपने नाम पर नहीं रखा, बल्कि एक सूफी संत थे बेटा जिनका नाम था, जो मैं जिनके बारे में आपको सूफी मूवमेंट में पढ़ाऊंगा, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी। ये नाम आपको याद करना है, हंड्रेड परसेंट सवाल, मतलब हंड्रेड परसेंट तो नहीं कहता, लेकिन हाँ नाइन्टी परसेंट सवाल इसमें से पूछा जाता है सूफी मूवमेंट में कि कुतुब मीनार का जो कुतुब है ये किसके नाम पर रखा गया या कुतुब मीनार का नाम किसके नाम पर रखा गया, तो वो एक सूफी संत थे बेटा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी। आपको कंफ्यूज करने के लिए ऑप्शन में qutubddin aibak भी होगा, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी भी होगा, बोथ ऑफ दीज या नन ऑफ दीज। तो आपको किस पे, ना बोथ ऑफ दीज, none of none of these, ना फिर qutubddin aibak, बल्कि कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, जो कि क्या है, एक सूफी संत हैं जिनके नाम पर कुतुब मीनार का नाम रखा गया। दूसरा बेटा, he laid the foundation stone of ढाई दिन का झोपड़ा। बहुत खूबसूरत जगह है बेटा, अगर आप कभी जाना चाहें, अजमेर अगर आप गए हों तो अजमेर में है ये ढाई दिन का झोपड़ा। ये भी बेटा एक मस्जिद नुमा बड़ा सा है, एक मस्जिद की तरह है। ये भी किसने बनवाया था? qutubddin aibak ने बनवाया था। ठीक है बेटा, इसके अलावा अगर हम बात करें तो qutubddin aibak का जो इंतकाल हुआ था, या फिर आप ये समझ लें कि कुतुब मीनार के जस्ट बराबर में एक मॉस्क है, जिस मॉस्क को हम बोलते हैं बेटा कुव्वतुल इस्लाम मॉस्क। क्या बोलते हैं? कुव्वतुल इस्लाम मॉस्क। अच्छा, इस मॉस्क की खासियत क्या है, क्यों पढ़ाई जा रही है? सैकड़ों राजाओं ने सैकड़ों मस्जिदें बनवाई, इस मस्जिद की खासियत क्या है? तो आपको जान के हैरानी होगी कि इस मस्जिद की खा, खासियत यह है कि first mosque built in India, Hindustan की ये पहली बनी हुई मस्जिद है, यानी हिंदुस्तान में पहली मस्जिद बनाई गई। कौन सी बनाई गई? कुव्वतुल इस्लाम मॉस्क। कहां पर बनाई गई बेटा? दिल्ली का एक शहर है मेहरौली, यहां पर बनाई गई।
ठीक है, किसके थ्रू बनाई गई? qutbddin aibak। कौन सी मॉस्क है? कुव्वतुल इस्लाम मॉस्क। किसने बनवाई? qutbddin aibak ने। कहां बनवाई? मेहरौली में। किसके पास? कुतुब मीनार के पास। नाम क्या है इसका? कुव्वतुल इस्लाम मॉस्क, पहली मस्जिद है हिंदुस्तान की। ठीक है बेटा, नेक्स्ट है इसका, अब आता है यहां पर <clears throat> सॉरी, अब कहां पर इंतकाल हुआ? तो डाइड एट लाहौर। कहां पर इनका इंतकाल हुआ? लाहौर में इंतकाल हुआ। कैसे इंतकाल हुआ? वाइल प्लेइंग चौगन। अब आप पूछेंगे चौगन क्या होता है? तो चौगन बेटा एक पोलो की तरह एक गेम होता है। पोलो देखा है आप लोगों ने? पोलो सुना होगा, ठीक है। तो पोलो की तरह एक गेम होता है जिसको हम बोलते हैं चौगन। उस पर ये घोड़े पे बैठकर खेल रहे थे, घोड़े से गिरे, बुखार आया और उनका इंतकाल हो गया। ठीक है, यही वजह इनकी बताई जाती है। समझ में आ गई बात? ये था पूरा मामला qutbddin aibak का। एक बार ओवरव्यू लेते हैं। qutbddin aibak कौन? Founder of Delhi Sultanate, founder of slave dynasty. Period क्या है? 1206 से लेकर 1210, यानी 4 इयर्स। इल्बारी डायनेस्टी भी कहा जाता है, ममलूक सल्तनत भी कहा जाता है। कैपिटल लाहौर थी, फिर क्या बना ली इन्होंने? दिल्ली। कुतुब मीनार बनवाई, किसके नाम पर? ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पर। कहां पर बनवाई बेटा? दिल्ली में बनवाई। ठीक है, ढाई दिन का झोपड़ा कहां बनवाया? अजमेर में बनवाया। कुव्वतुल इस्लाम मॉस्क जो हिंदुस्तान की सबसे पहली मस्जिद है, कहां बनवाई? दिल्ली में बनवाई। दिल्ली में कहां? मेहरौली के अंदर बनवाई। ठीक है, लाहौर में इंतकाल हुआ, कैसे? घोड़े पे बैठकर पोलो खेल रहे थे, गिरे, बुखार आया और उनका इंतकाल हो गया। ये थी पूरी qutbddin aibak की कहानी। क्या कहा जाता है इनको? लाख बख्श कहा जाता है बेटा। कहा क्या कहा जाता है? लाख बख्श, द गिवर ऑफ लैक्स। बख्श का मतलब बख्शना, देना। ये कहानी पूरी थी हमारी बेटा qutbddin aibak की, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके सिलेबस के हिसाब से। अब हम बात करेंगे बेटा iltutmish की। ठीक है, तो जब हम iltutmish की बात करेंगे तो बेटा सबसे पहली बात तो iltutmish का नाम क्या था? तो iltutmish का नाम आप सबको पता होना चाहिए बेटा। iltutmish का नाम था शमसुद्दीन। क्या नाम था बेटा? शमसुद्दीन। अब iltutmish से पहले राजा कौन था? ठीक है, जब अब आप कहोगे iltutmish कौन है भैया, कैसे मिल गई इन्हें ऐसे थ्रोन, इन्होंने कैसे थ्रोन मतलब सिंहासन इनको कैसे मिल गया, ये सब क्या हो गया? तो अब मैं आपको बताऊंगा। जब qutbddin aibak का इंतकाल हुआ तो उनका एक बेटा था, जिस बेटे का नाम था बेटा अरम शाह। अरम शाह को कुछ लोगों ने मिलकर राजा बना दिया, लेकिन वो इनकैपेबल लीडर लीडर था, इतनी उसमें समझबूझ नहीं थी कि वो पूरी इतनी बड़ी सल्तनत को कायम रख पाता। तो अब बदायूं के एक गवर्नर थे बेटा, जो दिल्ली के बड़े बड़े टर्किश चीफ थे उस जमाने के, उन्होंने बदायूं के गवर्नर को एक लेटर भेजा कि ये इनका बेटा किसी काम का नहीं है और आप आए और हुकूमत संभालें। ये कौन थे बेटा? सन इन लॉ थे किसके? qutbddin aibak के, जिनका नाम क्या था? शमसुद्दीन iltutmish.
शम्सुद्दीन iltutmish फिर ये आए और फिर इन्होंने बागडोर संभाली हुकूमत की, खिलाफत हुकूमत की सॉरी, और फिर इन्होंने ये काबिज हुए। फिर delhi sultanate किसके अंडर में आ गई? iltutmish के। यानी iltutmish कौन थे? दूसरे राजा थे, किसके? Slave dynasty के दूसरे पॉपुलर राजा। अब बेटा iltutmish के सामने भी वही सारे चैलेंजेस थे, उधर से यल्दोज वगैरह अब बार बार आकर हमला करते थे, इधर राजपूताना घराना बार बार हमला करता था, और पूरे दुनिया में एक डोमिनेटिंग पावर थी जिसका नाम था बेटा मंगोल, जिसका लीडर कौन था बेटा? चंगेज खान। ये देखिए बेटा चंगेज खान, इसने कई सारी एम्पायर को खत्म कर दिया, तो जाहिर सी बात है खवारिज्म एम्पायर को भी खत्म कर दिया। मंगोल बेटा दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी एम्पायर गुजरी है। आपको बता दूं दुनिया की पहले सबसे बड़ी एम्पायर ब्रिटिश एम्पायर था, मंगोल दूसरा सबसे भयानक और सबसे बड़ा एम्पायर गुजरा है पूरी दुनिया का। अच्छा, मंगोल पहला क्यों और वो, वो ब्रिटिश एम्पायर पहला क्यों? <clears throat> सॉरी, ब्रिटिश एम्पायर बेटा टुकड़ों में था, कहीं हिंदुस्तान में है, समझ रहे हैं, कहीं यहां है, यूरोप में है, अफ्रीका के कुछ जगहों में है। तो ये जो था ये टुकड़ों में था, एक जगह नहीं था। लेकिन अगर आप आज की कंट्री मंगोलिया देखें तो मंगोल्स का सल्तनत ये चाइना, मंगोल, इस तरह से रशिया, एक ही सब एक ही सफारा थे, ये एक ही था, एक ही तरह से एक जगह से स्टार्ट किया, एक जगह इंतहा कर दी, एक ही तरह से ये हुकूमत अपनी लेते चले जा रहे थे। तो जाहिर सी बात है हिंदुस्तान को इस बड़ी सी हुकूमत से अफेक्ट तो होना ही था। तो iltutmish के ज़माने में भी ये काफ़ी ज़्यादा डोमिनेटिंग पावर रही, तो iltutmish को भी इनसे बहुत ज़्यादा परेशानी हुई। लेकिन उसके बाद बेटा क्या हुआ, अब बेटा एक चीज़ मैं आपको बताऊं, iltutmish बिहार और बंगाल के एक कमांडर थे जिन्होंने iltutmish के खिलाफ बगावत कर दी। तो iltutmish ने अपने बेटे की साथ एक बहुत बड़ी आर्मी भेजी और बेटे का नाम था बेटा नासिरुद्दीन महमूद, जिसने इवाज खान को क्या कर दिया, डिफीट कर दिया, हरा दिया बिहार और बंगाल में। और फिर delhi sultanate वो कहां से वापस आ गया, यानी दिल्ली वापस आ गया। यानी बिहार और बंगाल, अब बंगाल तक का इलाका बेटा delhi sultanate के अंदर आता था। यहां तक बात क्लियर हो गई। अब बेटा iltutmish के बारे में जो चीज जरूरी है वो ये कि ये तुर्काने चहलगानी क्या है, जिस पर मैंने अभी अंडरलाइन किया है। ये तुर्काने चहलगानी क्या है? तो बेटा तुर्काने चहलगानी यहां पर लिखा है फोर्टी चहलगानी, group of forty nobles, group of forty nobles. ये चालीस नोबल्स शख्सियत थी, बहुत ही ग्रैंड शख्सियत थी, जिन्होंने जो तुर्किश से बुलाया था, किन्हों किन्होंने बुलाया था, शमसुद्दीन iltutmish ने, ताकि वो जो भी इनके जो भी सल्तनत के अफेयर्स हैं वो उनको संभालें और अच्छे से इनका एडमिनिस्ट्रेशन चलाएं। ठीक है, तो सुल्तान ने बुलाया था किसको बेटा, फोर्टी नोबल्स को, जिनको हम क्या बोलते हैं, इंपॉर्टेंट है, तुर्काने चहलगानी। तुर्काने चहलगानी 40 नोबल्स थे जो कि तुर्किश से बुलाए गए थे ताकि वो उनका एडमिनिस्ट्रेशन अच्छे से संभाल सकें, चाहे वो लीगल हो, चाहे वो फाइनेंशियल हो, चाहे वो कोर्ट का मामला हो, कोई भी मामला हो, चाहे वो आर्मी का मामला हो या कहीं पर हमला करने का मामला हो, कोई भी मामला हो, उन सारी ही चीजों में तुर्काने चहलगानी एक बहुत बड़ा रोल रखते थे। और आगे जाकर तो कौन राजा बनेगा और कौन राजा नहीं बनेगा, delhi sultanate का हुक्मरान कौन होगा और कौन नहीं होगा, इसमें भी काफी बड़ा रोल तुर्काने चहलगानी रखते थे। लेकिन बाद में इनकी बदकिस्मती कि एक राजा slave dynasty में ऐसा पैदा हुआ जिन्होंने इनका नामो निशान मिटाकर रख दिया, और उस राजा का नाम था बेटा बलबन। क्या नाम था? बलबन नाम था। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। <clears throat> Iltutmish ने जाहिर सी बात है दिल्ली को जितनी भी पूरी दुनिया में जो अफेयर्स चल रहे थे, पूरी दुनिया में जो मारकाट जो क्लैशेस चल रहे थे, उन सबसे delhi sultanate को iltutmish ने बिल्कुल हटा लिया, उन सबसे बिल्कुल नाता खत्म कर दिया लगभग कि नहीं भाई आप अपने में रहो, हमें अपने में रहने दो। delhi sultanate से बिल्कुल अपने बिल्कुल delhi sultanate को बिल्कुल अलग कर कर फिर इसने कुछ चीजें इंट्रोड्यूस की, क्योंकि एरिया बहुत बड़ा हो चुका था। इसने इक्तास का सिस्टम, अच्छा इक्तास क्या है बेटा? जब आपकी लैंड बहुत बड़ी हो गई तो उसको छोटे छोटे हिस्सों में डिवाइड कर दिया, जिसको हम बोलते हैं इक्तास। और फिर उन छोटे छोटे लैंड्स में एक सुपरवाइजर रखा, उन सुपरवाइजर को हम बोलते हैं बेटा इक्तेदार। आजकल भी जिसके पास हुकूमत होती है, मुसलमान कहते हैं कि वो इक्तदार में है, वो साहिब इक्तदार है, यानी हुकूमत उसी की है। तो इक्तास से इक्तदार निकला, यानी जिसका जो एरिया होगा वो उसका इक्तदार होगा, ठीक है, वो उसकी इक्तदारी होगी, वो उसका इक्तदार होगा। इसने बेटा एक करेंसी सिस्टम लाया, ये दो कॉइन्स इसने वो किए, एक तो टंका और एक जित्तल। Iltutmish इंट्रोड्यूस टू कॉइन्स, टंका और जित्तल। बेटा टंका कहते थे सिल्वर कॉइन को, जित्तल कहते थे कॉपर का एक कॉइन होता था उसको बोलते थे। ठीक है बेटा, यहां तक बात आती है iltutmish की। अब जहां पर iltutmish की बात आती है तो दो चीजें और इंपॉर्टेंट है iltutmish के बारे में, वो आप समझ लीजिए। AMU पॉइंट ऑफ व्यू से बेटा पहली चीज तो ये रहती है कि iltutmish ने एक मस्जिद बनवाई जिसको हम बोलते हैं बेटा शमसी मस्जिद। ये बेटा बदायूं में है। शमसी मस्जिद कहां है बेटा? बदायूं में है। अब शमसी मस्जिद बदायूं में, इसकी खासियत क्या है? तो इस मस्जिद की खासियत यह है कि ये largest dome of mosque in India. क्या है बेटा ये? Largest dome of mosque in India. Hindustan में जितनी भी मस्जिदें हैं सबसे बड़ी डोम किस मस्जिद की है बेटा? जो iltutmish ने बनवाई, जिसको हम बोलते हैं शमसी मस्जिद। अच्छा, इसकी रैंकिंग ओवरऑल स्ट्रक्चर में कितनी है? तो बेटा ओवरऑल स्ट्रक्चर में इसकी रैंकिंग पूरी इंडिया में थर्ड है। ये थर्ड लार्जेस्ट मॉस्क है।
इंडिया की। अब जब ये पता करना है तो हमें जाहिर सी बात है फिर क्वेश्चन आता है कि पहली दो मॉस्क कौन सी हैं। तो र्यूमर बेटा और मिथ जो है हिंदुस्तान का वो ये है कि पहली सबसे बड़ी मस्जिद हिंदुस्तान की दिल्ली जामा मस्जिद है, लेकिन ये एक मिथ है, ऐसा कुछ नहीं है बेटा। पहली सबसे बड़ी मस्जिद बेटा ताजुल मसाजिद है। क्या है? और ये कहाँ है बेटा? भोपाल में है। ये हिंदुस्तान की लार्जेस्ट मॉस्क है। Largest mosque of India is in Bhopal and the name of that mosque is Tajul Masajid. दूसरी सबसे बड़ी मस्जिद बेटा है दिल्ली जामा मस्जिद, बिल्ट बाय शाहजहां। कहां पर है? दिल्ली में। जाहिर सी बात है दिल्ली में सबको पता है। लेकिन जो थर्ड लार्जेस्ट मॉस्क फिर कौन सी आ गई? ये आ गई। अच्छा एक बात और, अगर आप लोग बुक्स में पढ़ेंगे तो आप कहेंगे कि Zaid Sir हमने तो बुक में पढ़ा था कि largest dome of India Golconda dome है, वो ये नहीं है। लेकिन बेटा देखो वो लार्जेस्ट डोम है, मैं ये लिख रहा हूं लार्जेस्ट डोम ऑफ मॉस्क, वो सिर्फ गुंबद है, उसके अलावा कुछ नहीं। लेकिन यहां पर क्या है? लार्जेस्ट डोम ऑफ मॉस्क, यानी मस्जिदों की गुंबद में सबसे बड़ी गुंबद इसी की है, ठीक है। उसके बाद दूसरी बहुत इंपॉर्टेंट चीज इसके बारे में, iltutmish के बारे में, कि कंप्लीटेड कुतुब मीनार। कुतुब मीनार भी बेटा किसने कंप्लीट कराई? कुतुब सॉरी iltutmish ने। Started by Qutbuddin Aibak and completed by Iltutmish, ठीक है बेटा। नेक्स्ट आती है बेटा, अब देखो iltutmish को यह लगा, सुल्तान शमसुद्दीन iltutmish को यह लगा कि मेरा कोई भी सन इतना कैपेबल नहीं कि वो मेरा सक्सेसर बन सके, मेरे बाद राजा बन सके, मेरे बाद हुकूमत संभाल सके। तो उन्होंने क्या करा करा कि अपनी जो सल्तनत थी वो अपनी बेटी के हाथ में दे दी, और उनका बेटी उनकी बेटी का नाम था बेटा razia sultana. अब यहां से बेटा फिर बदायूं की बात आती है, और बदायूं शहर में दो ऐसी शख्सियत पैदा हुई हैं जिनकी जिन जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके सिलेबस पॉइंट ऑफ व्यू से। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया, ये कहां के हैं बेटा? बदायूं में पैदाइश है इनकी। और दूसरी razia sultana. ये दोनों ही अजीम शख्सियत बेटा कहां पैदा हुई? बदायूं में पैदा हुई हैं, ठीक है। अब यहां पर razia sultana की बात आएगी तो जाहिर सी बात है razia sultana और जो 40 नोबल्स थे, तुर्काने चहलगानी थे, शुरू से ही उनका क्लैश था आपस में, शुरू से ही उन लोगों में अनबन रहती थी, कभी वो इनकी बात नहीं मानती थी, कभी वो उनकी बात नहीं मानते थे। और जो तुर्काने चहलगानी का, जो तुर्किश नोबल्स का स्टेटस था वो बहुत ऊंचा था। जितने भी बड़े बड़े मनसब मनसब थे, ओहदे थे या बड़ी बड़ी जो ऑफिसेस थे, वो सब किसके हाथ में थे? तुर्किश के, तुर्किश लोगों के हाथ में थे। तो razia sultana ने उन्हें हल्के हल्के क्या करना कम कर दी, उन्हें जॉब्स देना, ऊंचे ऊंचे ओहदे पर उन्हें रखना, ये कम कर दिया और उनकी जगह दूसरे लोगों को ऊपर लाने लगी, जिसकी वजह से तुर्किश नोबल जो थे वो जाहिर सी बात है उनसे खिसिया गए और बहुत ही बुरी तरह से razia sultana के खिलाफ रिवोल्ट किया और फिर उन्हें हराया, यहां तक कि उन्हें मार दिया और razia sultana फिर राज, रानी नहीं रही। ठीक है, चलिए एक बात देखते हैं। जब रजिया iltutmish ने razia sultana को हुकूमत दी, लेकिन बेटा एक बात याद रखिए, iltutmish के बाद जो राजा बना था वो कौन बना था? उनका बेटा रुकनुद्दीन बना था। कौन बना था? रुकनुद्दीन फिरोज बना था। लेकिन उसके बाद मिलिट्री ने दोबारा हेल्प करी और जो आपस जो लोग थे, आवाम थे, उन्होंने हेल्प करी और razia sultana दोबारा काबिज हो गई हुकूमत पर। दिल्ली की पहली सुल्तान, फर्स्ट एंड लास्ट, लास्ट तो नहीं कह सकते लेकिन हाँ अब तो लास्ट ही है क्योंकि डेमोक्रेसी आ गई, तो first and last ruler women ruler of Delhi. ना इससे पहले दिल्ली पे किसी लड़की ने हुकूमत करी, ना इसके बाद। ठीक है, रजिया सुल्तान। अब razia sultana ने, जाहिर सी बात है, एक शख्स था razia sultana का, वो अबीसीनियन था बेटा। अबीसीनियन एक जगह है अरब, अब अब तो वो अरब में ममालिक में आती है, जिसको आज बोलते हैं इथोपिया। ठीक है, वो इथोपिया जिस उसका नाम था बेटा मलिक जलालुद्दीन याकूत। इसको इसने एक मनसब दिया, एक ओहदा दिया, एक ऑफिस दिया, जिसका नाम था बेटा अमीर आखुर। और अमीर आखुर कहते हैं बेटा मास्टर ऑफ हॉर्सेस को। घोड़ों का जितना भी इस्तबल था, जितना भी तबादला होना था, क्या होना है, घोड़ों का जो मामला था, जाहिर सी बात है राजा महाराजाओं के जमाने में घोड़ों की बहुत बड़ी कीमत होती थी। और जाहिर सी बात, जंग अगर जिसके जितने घुड़सवार हैं, जिसके जितने शहसवार हैं, वो उतनी ही जल्दी जंग जीतेगा। ठीक है, तो हॉर्सेस एक बहुत बड़ा रोल प्ले करते थे। और जाहिर सी बात है हॉस्टल का जो हॉर्सेस का जो मास्टर था वो कौन बनाया इसने? अबीसीनियन बनाया। तो तुर्किश जो है वो और ज्यादा इनसे चिढ़ गए और यहां तक कि she got killed after she was defeated by the nobles. Nobles हारी हारी और फिर मार दी गई। इनके बाद बेटा नासिरुद्दीन महमूद आए। नासिरुद्दीन महमूद के बारे में कोई भी चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है बेटा, बस आप इतना समझ लें कि razia sultana के बाद नासिरुद्दीन महमूद आए। नासिरुद्दीन महमूद की बेटी से फिर एक शख्स ने शादी करी जिसका नाम था बलबन, और बलबन ने फिर नासिरुद्दीन महमूद को ही, यानी अपने ही ससुर को जहर दिया और जहर देकर मार दिया। और फिर अब जो हुकूमत आई वो किसके हाथ में आई बेटा? बालबन के हाथ में आई।
ये वो राजा था जिसका जिक्र मैंने ऊपर किया कि तुर्कान चहलगानी की बदकिस्मती थी कि slave dynasty में ऐसा राजा पैदा हुआ जिसका नाम बालबन था। इन्होंने भी कई सारी खुराफातें करी, लेकिन ये किसी के आगे झुकना मंजूर नहीं करते थे, बल्कि दुनिया को अपने आगे झुकाना मंजूर मंजूर करते थे। तो इसीलिए बालबन का नाम आता है तो ये आता है कि Balban destroyed all the sculptures, all the facts of Turkan Chahalgani. अब देखिए यहां पर आया तुर्कान चहलगानी के बारे में जब हम बात करेंगे तो बार बार बाबर के जमा, बालबन के जमाने में तो खत्म ही हो गया। अब इसने एक और चीज बेटा करी, और वो चीज क्या थी कि दीवाने आरिज, और इसमें लिखा नहीं है, चलिए मैं आपको अलग से बताता हूं, ठीक है, बालबन के बारे में। बालबन इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये मैं आपको बता दूं, ठीक है। तो बालबन इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बालबन के बारे में हम पढ़ेंगे। अब सबसे पहले बालबन के बारे में, बालबन का पीरियड देखें तो 1266 से बेटा 1287 रहा है। बालबन का पीरियड क्या रहा है? 1287। बालबन के बारे में जब हम बात करेंगे तो सबसे पहले उसने मिलिट्री डिपार्टमेंट से सेपरेटेड फ्रॉम फाइनेंशियल डिपार्टमेंट या फाइनेंस डिपार्टमेंट। क्या किया सबसे पहले इसने बेटा? मिलिट्री डिपार्टमेंट अलग रहेगा, फाइनेंस डिपार्टमेंट अलग रहेगा। अब उस जमाने में बेटा मिलिट्री डिपार्टमेंट को हम क्या कहते थे? दीवाने आरिज। मिलिट्री डिपार्टमेंट को क्या कहते थे बेटा? और फाइनेंस डिपार्टमेंट को क्या कहते थे? दीवाने विजारत। यानी बालबन सेपरेटेड दीवान दीवाने आरिज फ्रॉम दीवाने विजारत। पहले जमाने में क्या होता था, एक किंग है, एक उसका रिप्रेजेंटेटर है, वही सारे काम संभालता था। आर्मी के सारे काम भी वही संभाल रहा है, इकोनॉमी के सारे काम भी वही संभाल रहा है, कहीं जाना है तो वही जा रहा है। तो इसने क्या किया सबसे पहले कि नहीं, आपका अलग डिपार्टमेंट होगा, फाइनेंस डिपार्टमेंट जो है वो मिलिट्री डिपार्टमेंट में दखल अंदाजी नहीं देगा और मिलिट्री डिपार्टमेंट जो है वो फाइनेंस डिपार्टमेंट में दखल अंदाजी नहीं करेगा। तो ये फर्स्ट किंग था जिसने मिलिट्री डिपार्टमेंट को सेपरेट कर दिया, किससे अलग कर दिया? फाइनेंस डिपार्टमेंट से। यानी दीवाने आरिज अलग होगा, दीवाने वजारत अलग होगा। दूसरा बालबन का जो सबसे बड़ा कारनामा था वो बेटा ये था कि बारबन ने, बालबन ने, सॉरी बार बाबर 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 बार बार निकल रहा है लेकिन बालबन है बेटा, ठीक है। इसने दो अपने आप को टाइटल दिए। पहला टाइटल जो था जिल्ले इलाही और दूसरा था नाइब खुदा।
जिल्ले इलाही, जिल कहते हैं बेटा अरबी में परछाई को। जिल किसको कहते हैं? अरबी में कहते हैं परछाई को। जिल्ले कहते हैं ना, जिल्ले, जिल, जेल, मुंदरिजा जेल, यानी नीचे गए हुए, नीचे दिए हुए। तो जेल का मतलब मुंदरिजा जेल, तो मतलब नीचे दिए गए, ठीक है। तो अब जिल्ले इलाही, तो जिल का मतलब होता है परछाई, जिल का मतलब परछाई, इलाही मतलब अल्लाह, माज़ अल्लाह की ये अल्लाह की परछाई है, जिसको हम बोलते हैं बेटा शेडो ऑफ गॉड अंग्रेजी में। और नाइब खुदा, नाइब मतलब रिप्रेजेंटेटर, एक राजा होता है फिर उसका नाइब होता है, वो डील करता है, प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट, जैसे वॉइस रॉय होता है, तो जैसे नाइब खुदाई रिप्रेजेंटेटर ऑफ गॉड या फिर वाइस रॉय ऑफ गॉड, ये दो टाइटल इसने खुद को दिए कि एक तो मैं खुदा की परछाई हूं, दूसरा खुदा का नुमाइंदा हूं, खुदा का नाइब हूं। तो ये दो बड़े खतरनाक लक़ब इसने ईजाद किए हिंदुस्तान के अंदर। फिर आगे जाके तमाम राजाओं को और तमाम जो सल्तनत के खुद्दाम थे उन लोगों को क्या कहने लगे, खुद्दाम ही कहूँगा मैं तो इन लोगों को, तो क्या कहें, क्या कहने लगे अपने आप को, ज़िल्ले इलाही, माज़अल्लाह। नेक्स्ट देखो, अब देखो या इसके बाद बेटा नाइब खुदाई के बाद इसने दो प्रैक्टिस करी, दो चीजें और ईजाद की। एक तो इसने ईजाद किया बेटा सिजदा, दूसरा पाईबोस। अब सिजदा बेटा सजदा होता है, आप सबको पता होगा कि मुसलमान नमाजों में पहले खड़े होते हैं, फिर रुकू करते हैं और फिर क्या करते हैं, सजदा करते हैं, यानी अपनी सर को, नाक को जमीन पर लगा देना। लेकिन यहां पर लफ्ज सिजदा है, इस सिजदे का मतलब था किस, इस सिजदे का मतलब था कि आप उनके सामने सर को झुका लें, यानी सर को जमीन तक झुकाना ही क्या क्या कहते थे, सजदा। और पाई बोस, पाई का मतलब पैर, बोस का मतलब बोसा लेना, चूमना, ठीक है। तो पाई बोस मतलब क्या होता है बेटा, किसिंग ऑफ फीट्स, ठीक है। सजदा का मतलब पुट योर हेड डाउन और पाइबोस का मतलब किसिंग ऑफ फीट्स। ये था बेटा बालबन। और बालबन जो था यहां पर ही जो मेन डायनेस्टी थी slave dynasty, वो क्या हो गई, एंड हो गई। और बाबर बालबन जो है वो 1287 में इंतकाल कर गया। और फिर 1287 के बाद बेटा फिरोज एक शख्स था, इस फिरोज ने हुकूमत करी, इसने सारी आर्मी को लेकर आया और फिरोज ने हुकूमत करी। और फिर पूरी हुकूमत किसके पास चली गई, जलालुद्दीन खिलजी के पास। और इस खिलजी ने बेटा एक नई डायनेस्टी बनाई slave dynasty को छोड़कर, और वो नई डायनेस्टी कौन सी थी बेटा, खिलजी डायनेस्टी, जिसको हम खलजी डायनेस्टी बोलते हैं। बेटा खिलजी रॉन्ग प्रोनाउंसिएशन है, असल में खलजी लफ्ज। तो खलजी डायनेस्टी, तो खलजी डायनेस्टी का फाउंडर कौन था, जलालुद्दीन खिलजी। बालबन का एक बार और ओवरव्यू लेते हैं। तो सबसे पहली बात तो क्या, बालबन का टाइम पीरियड 1266 टू 87। पहला राजा जिसने तुर्काने चहलगानी से लड़ाई ली और बल्कि उनको उखाड़ कर फेंक दिया, उनका फिर कोई भी इंटरफेयर सल्तनत के कामों में मौजूद नहीं रहा। मिलिट्री डिपार्टमेंट को फाइनेंस डिपार्टमेंट से अलग कर दिया। मिलिट्री डिपार्टमेंट को दीवाने आरिस कहा जाता है और फाइनेंस डिपार्टमेंट को दीवाने वजारत कहा जाता है। जिल्ले इलाही नाइब खुदाई, जिल्ले का मतलब परछाई, इलाही का मतलब गॉड, यानी द शेडो ऑफ गॉड, नाइब खुदाई रिप्रेजेंटेटिव ऑफ गॉड या फिर वाइसरॉय ऑफ गॉड या फिर नाइब खुदा, ठीक है। दो प्रैक्टिस इसने करी, सजदा और पाइबोस। सजदे का मतलब सर को जमीन पर लेके आना, पाइबोस का मतलब किसिंग ऑफ द फीट्स, लोगों के पैरों को या राजा के पैरों को चूमना। ये था बारबन। और बलबन के बाद फिर फिरोज आए और फिरोज के बाद फिर खिलजी डायनेस्टी की बुनियाद रखी गई और उसके फाउंडर थे जलालुद्दीन खिलजी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम लोग खिलजी डायनेस्टी के बारे में और तुगलक डायनेस्टी के बारे में, इन दोनों डायनेस्टीज को हम एक ही वीडियो में कवर अप करेंगे। आप लोग साथ रहिए, फॉलो करिए, please do share, do comment and do subscribe. कोई भी दिक्कत हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लेट मी नो, ठीक है। थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम।